बच्चों, आज हम पढ़ेंगे एल सी एम। ओके, आज हम एल सी एम सीखेंगे। एल सी एम का मतलब क्या होता है? लोएस्ट कॉमन मल्टीपल। बच्चों ये याद रखना, एल सी एम का मतलब क्या होता है? Means L C M means lowest common multiple. देखो लोएस्ट कॉमन मल्टीपल। ओके, तो हम क्या करेंगे बच्चों, देखो six and four, okay six and four ये दोनों का एलसीएम फाइंड आउट करेंगे। ओके, किस किस का? सिक्स एंड फोर का। इसको हम फोर एंड सिक्स भी लिख पाएंगे। ओके, फोर एंड सिक्स का एलसीएम अभी हम फाइंड आउट करेंगे। ओके, दोनों सेम है, तो हम अभी फोर एंड सिक्स का एलसीएम फाइंड आउट करेंगे। तो कैसे करेंगे देखो बच्चों, फर्स्ट हम लिखेंगे मल्टीपल्स ऑफ फोर। बच्चों एलसीएम का बहुत सारे मेथड होता है, ये एक मेथड है। तो फर्स्ट हम लिखेंगे मल्टीपल्स ऑफ फोर। ओके, फोर का मल्टीपल लिखेंगे। फोर का मल्टीपल क्या क्या होगा? फोर को फर्स्ट हम टू के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर टू जा एट। उसके बाद फोर को थ्री के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, फोर थ्री जा ट्वेल्व। बच्चों उसके बाद फोर को क्या करेंगे, फोर के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, फोर फोर जा सिक्सटीन। उसके बाद फाइव के साथ मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी होगा। उसके बाद सिक्स के साथ मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी फोर। उसके बाद सेवन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी एट। उसके बाद उसके बाद एट के साथ मल्टीप्लाई करेंगे thirty two. Dot dot dot. बच्चों डॉट डॉट का मतलब ये आगे बढ़ता जाएगा। ओके, देखो बच्चों मल्टीपल्स ऑफ फोर हो गया। अभी हम क्या करेंगे, मल्टीपल ऑफ सिक्स लिखेंगे। मल्टीपल्स ऑफ सिक्स, सिक्स का मल्टीपल क्या क्या होगा? तो फर्स्ट टू के साथ मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेल्व, उसके बाद थ्री के साथ मल्टीप्लाई करेंगे एटीन, उसके बाद फोर के साथ ट्वेंटी फोर, फाइव के साथ थर्टी, सिक्स के साथ मल्टीप्लाई करने से होगा थर्टी सिक्स, सेवन के साथ मल्टीप्लाई करने से होगा फोर्टी टू। ये भी आगे बढ़ता जाएगा बच्चों, ख़त्म नहीं होगा ये। उसके बाद बच्चों क्या करेंगे, दोनों का मल्टीप्लाई हो गया, दोनों का मल्टीपल्स हो गया फोर का और सिक्सटीन का, वो भी हम क्या करेंगे, कॉमन मल्टीपल लिखेंगे। दोनों में कॉमन मल्टीपल कैसे होता है बच्चों? कॉमन मल्टीपल क्या है देखो, कॉमन मल्टीपल बच्चों, कॉमन मल्टीपल का मतलब ये जो दोनों मल्टीपल्स है, ये दोनों में कॉमन क्या है, सेम क्या है। ओके, कॉमन मल्टीपल्स का मतलब ये दोनों में सेम क्या है, कॉमन होना चाहिए। एट दोनों में कौन नहीं है, कॉमन नहीं है। ट्वेल्व बच्चों देखो ट्वेल्व दोनों में है। ओके, ये ट्वेल्व देखो दोनों में है, तो ट्वेल्व कॉमन मल्टीपल्स होगा बच्चों, दोनों में होना चाहिए। ओके, जैसे ट्वेल्व दोनों में है, एट नहीं है तो एट को नहीं लिखेंगे। उसके बाद देखो बच्चों सिक्सटीन दोनों में नहीं है। ओके, ट्वेंटी दोनों में नहीं है, ट्वेंटी फोर दोनों में है। देखो बच्चों ये ट्वेंटी फोर दोनों में है तो हम ट्वेंटी फोर को लिखेंगे, ये भी कॉमन है दोनों में। ट्वेंटी एट दोनों में नहीं है, थर्टी टू भी दोनों में नहीं है। ओके, तो कॉमन मल्टीपल क्या क्या होगा, सिर्फ ट्वेल्व एंड ट्वेंटी फोर होगा।
तो बच्चों ये ट्वेल्व एंड ट्वेंटी फोर से हमारा एचसीएफ होगा। एचसीएफ क्या होगा? जो लीस्ट लोएस्ट कॉमन मल्टीपल, जो छोटा है कॉमन मल्टीपल्स में जो छोटा है वो होगा एलसीएम। छोटा क्या है बच्चों? कॉमन मल्टीपल हमारा ट्वेल्व और ट्वेंटी फोर है। ट्वेल्व और ट्वेंटी फोर में से छोटा कौन है? ट्वेल्व है, तो ट्वेल्व होगा हमारा एलसीएम। एलसीएम क्या होगा? ट्वेल्व। जो कॉमन मल्टीपल्स में जो छोटा होगा वो होगा एलसीएम। तो बच्चों ये एक मेथड है, अगर छोटा वाला होगा तो हम ऐसे भी कर पाएंगे, ये एक मेथड है। फर्स्ट मल्टीपल ऑफ फोर लिखेंगे, उसके बाद मल्टीपल ऑफ ट्वेल्व लिखेंगे, ये सिक्स लिखेंगे, जितना भी होगा। उसके बाद दोनों का कॉमन मल्टीपल्स लिखेंगे। कॉमन मल्टीपल्स मतलब क्या होता है? दोनों में होना चाहिए, दोनों में जो सेम है उसको हम लिखेंगे कॉमन मल्टीपल्स में। जैसे ट्वेल्व दोनों में है तो ट्वेल्व को लिखेंगे, ट्वेंटी फोर दोनों में है तो ट्वेंटी फोर को लिखेंगे। उसके बाद एलसीएम क्या होगा? जो कॉमन मल्टीपल में जो छोटा होगा वो होगा एलसीएम। ओके।